Hello friends, welcome to our channel AAA Delights. मैं अनीता अग्निहोत्री आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेसिपी, आलू की रोटी, और उसका स्वाद बढ़ाने के लिए fried onion tomato masala. Mostly लोग इस रोटी को बनाते समय मैदे का यूज करते हैं, पर आज मैं आपको ये रोटी आटे के साथ कैसे बनती है ये सिखाऊंगी। सेम तरह से जैसे प्लेन रोटी बनती है उसी तरह से ये भी बनती है, बस इसमें आलू की फिलिंग होती है। तो आइए हम सामग्री नोट कर लेते हैं। आलू की रोटी बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए पहले हम ये देखते हैं। हमें चाहिए उबले आलू, जो कि हमने इस तरह से कद्दूकस करके रखे हुए हैं, कश्मीरी लाल मिर्च, अमचूर पाउडर या खटाई, नमक, धनिया पाउडर, हरा धनिया, बारीक कटी हरी मिर्च, आटा। आटे को हमने पहले से गूंथ के रखा हुआ है नमक डालकर। ध्यान रखना है हमें इस आटे को, जैसे नॉर्मली हम रोटी का आटा गूंथते हैं तो आलू की रोटी के लिए जो हम आटा गूंथेंगे उसको हमें थोड़ा सा सॉफ्ट रखना है। सॉफ्ट इसलिए कि आटा जितना हमारा सॉफ्ट रहेगा तो जब हम आलू की रोटी बनाएंगे तो वो बीच से फटेगी नहीं। और फ्राइड अनियन टोमेटो मसाला बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आवश्यकता है, एक नजर डाल लेते हैं। हमें चाहिए प्याज। ये देखिए प्याज को हमने इस तरह से लंबे पीसेस में काट रखा है। टमाटर, टमाटर को भी हमने इस तरह से लंबे लंबे पीसेस में काटा हुआ है। कश्मीरी लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर, हरा धनिया, बारीक कटी हरी मिर्च, जीरा और अदरक लहसुन का पेस्ट। सबसे पहले हम फ्राइड अनियन टोमेटो मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस को ऑन करेंगे। थोड़ा सा ऑयल चाहिए हमें। अब इस ऑयल को हम गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अब सबसे पहले हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा डालने के बाद में हम इसमें प्याज डालेंगे।
इसे हमें अच्छे से मिलाना है। इस प्याज को हमें लाइट ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें साथ में ही हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद में हमने जो बारीक कटे हरे मिर्च रखे थे उसको हम डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसको मिलाना है। अनियन टोमेटो मसाला हम इसलिए पहले बना के रख रहे हैं क्योंकि इसके बाद में जब हम आलू की रोटी गर्मा गर्म बनाएंगे तो उसका एक अलग ही स्वाद होगा। इस तरह से इसको चलाते रहेंगे। अब प्याज जो है लाइट ब्राउन हो चुकी है, इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद इस तरह से टमाटर इसमें हम अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, नमक। नमक हमें स्वाद अनुसार ही यूज करना है। अब हम इसको धीमी गैस पे अच्छे से पकाएंगे ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएं। ये देखिए इस तरह से इसको चलाते रहना है। इस तरह से चलाते हुए टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब ये देखिए अनियन टोमेटो मसाला रेडी है। गैस बंद कर देते हैं। थोड़ा सा इसमें हम धनिया पत्ती डालेंगे इस तरह से।
और ये fried onion tomato masala ready है। अब हम इसे किनारे रख लेंगे साइड से और स्टार्ट करेंगे आलू की रोटी बनाना। आलू की रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हम उसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। बॉयल आलू लेंगे जो हमने लिए हुए थे, इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, बारीक कटा हरा मिर्च ऐड कर देंगे इसमें, नमक स्वाद अनुसार ही हमें डालना है, अमचूर पाउडर, कुछ लोग इसको खटाई भी बोलते हैं, थोड़े से डालेंगे धनिया की पत्ती। सारे मसाले डालने के बाद में इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से फिलिंग हमने तैयार कर ली है। अब हम इसको साइड में रखेंगे और स्टार्ट करेंगे आलू की रोटी। ये फिलिंग उसमें कैसे भरी जाएगी। सबसे पहले हम आटे की लोई लेंगे। इस तरह से हमें उसको थोड़ा सा बढ़ाना है ताकि हम इसमें आलू फिल कर सकें। अब हम इसमें आलू फिल करेंगे अंदर। आलू फिल करके इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे, बंद कर देंगे। इसको थोड़ा सा उंगलियों से हम किनारे किनारे से पूरा दबाएंगे ताकि आलू जो है अच्छी तरह से फैल जाए पूरी रोटी में। उंगलियों से दबा के थोड़ा सा रोटी को हम बड़ा कर लेंगे।
फिर इस तरह से हम इसको तवा गरम करने के लिए गैस खोल देंगे, तवा गरम हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से रोटी हम तैयार कर लेंगे। तवा गरम हो गया है, अब हम इसमें ये रोटी डाल देंगे। एक तरफ रोटी थोड़ा सिकने देंगे हम। ये देखिए इस तरह से जब एक तरफ रोटी ये सिक जाएगी हम इसको तवे पर ही पलट देंगे। दूसरी साइड में भी हम थोड़ा सा इसको पकने देंगे। ये देखिए दूसरी साइड भी रोटी पक रही है धीरे धीरे। ये देखिए रोटी दूसरी साइड भी थोड़ा पक चुकी है। अब हम इसको नॉर्मल रोटी की तरह आंच पे सेक लेंगे। ये देखिए इस तरह से ठीक वैसे ही हमें सेकनी है जैसे हम नॉर्मल सादा रोटी बनाते हैं। दोनों साइड से हम इसको थोड़ा सेक लेंगे। देखिए रोटी सिक चुकी है। अब गैस बंद कर लेते हैं और इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। प्लेट में निकाल के इस रोटी को हम बीच से दो भाग में बांट देंगे। आप चाहें तो, अगर आप भाग में ना बांटना चाहें, आप इसको पूरा सजा भी रख सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा बटर लगा देंगे। बटर के साथ में रोटी का एक अलग स्वाद आ जाता है। आप बटर ना लगाना चाहें तो आप देसी घी भी यूज कर सकते हैं। ये रोटी पे हमने बटर भी लगा दिया है। हमारी aloo roti भी तैयार हो चुकी है। हमारी aloo roti fried onion tomato masala के साथ रेडी है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.